अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रभासाक्षी और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। ये हमारा स्वास्थ्य से जुड़ा प्रोग्राम है।
जिसमें आज हम बात करेंगे कि कैसे आप वजन बढ़ा सकते हैं। आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कुछ लोगों का शरीर बहुत ही ज़्यादा हल्का होता है। अक्सर वो लोग अगर किसी ग्रुप में बैठते हैं या फिर कहीं पर जाते हैं तो लोग उनको नोटिस करते हैं कि आखिर ये इतना पतला कैसे है, क्यों है। तो आज हम आप लोगों को बताएंगे कि आप अपनी डाइट में क्या परिवर्तन करके और किस तरह की चीज़ें खाकर आप अपना वजन बढ़ा सकते हैं और एक बार फिर से अपना अच्छा शरीर पा सकते हैं। आइए आपको बताते हैं कि कैसे अपनी डाइट में परिवर्तन करें। खाद्य पदार्थों के बारे में आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं। अगर आप इसे नियमित तौर पर अपने आहार में शामिल करते हैं तो आपको वजन बढ़ाने में ज़रूर सफलता प्राप्त होगी। सबसे पहले तो आप हाई कैलोरी फूड खाना शुरू कर दीजिए, जैसे बिना चोकर का आटा, ब्रेड, चावल, आलू, शकरकंदी, फुल क्रीम मिल्क, उसमें से बना दही या फिर पनीर, आम, चीकू, लीची, केला, खजूर, ये सब हाई कैलोरी फूड होते हैं। इसे अपने आहार में आप शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा सूजी, गुड़, चिक्की, चॉकलेट, शहद, इन सब में भी काफ़ी ज़्यादा ऊर्जा वाला पदार्थ होता है, इसे भी आप अपने आहार में शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा जो आपको खाना चाहिए वो है संतुलित आहार खाना चाहिए। रोटी पर जब भी आप खाना खा रहे हैं तो रोटी पर घी या मक्खन लगाकर खाएं। दूध भी जब पी रहे हैं तो उसमें बादाम का पाउडर डालें या फिर चॉकलेट पाउडर डालें। इसमें कैलोरी ज़्यादा होती है और इससे आपकी कैलोरी भी बढ़ सकती है। पानी की जगह आप दूध, छाछ या शरबत भी ले सकते हैं। इसके अलावा आप अपने खाने का जो समय है उसको बरकरार रखें। घर पर बने लड्डू, मिल्क शेक और इसके अलावा कॉर्न सलाद, उबले चने का सलाद, पनीर सैंडविच, साबूदाने की खीर, खजूर, गुड़, चना, बादाम, किशमिश आदि को आप भोजन के मध्य में ले सकते हैं, यानी कि मिड मील में ले सकते हैं। और खाने का समय तो बिल्कुल भी आपको चेंज नहीं करना है, क्योंकि आप अपना पहले ब्रेकफास्ट लें, उसके बाद लंच लें, उसके बाद आप शाम के समय स्नैक्स ले सकते हैं और रात का खाना भी आप प्रॉपर ही खाएं, तभी आपका वजन बढ़ने में यह सहायता करेगा। इसके अलावा अब हम आप लोगों को बताते हैं कि कैसे उच्च मात्रा वाले आप प्रोटीन खा सकते हैं। वजन कम होने के कारण मांसपेशियां कमज़ोर हो जाती हैं, इसलिए उच्च मात्रा में प्रोटीन वाले खाद्य पदार्थों का सेवन ज़रूर करना चाहिए। इसके लिए आप दालें, राजमा, छोले, लोबिया, दही, अंडा, मछली, लीन मीट जो होता है उसे खा सकते हैं। आप अपने खाने में बहुत सारी चीज़ें शामिल कर सकते हैं जिसमें प्रोटीन ज़्यादा होता है। ये कुछ चीज़ें जो मैंने आप लोगों को बताई इसमें प्रोटीन होता है, इसलिए आप इसे अपने खाने में ज़रूर शामिल करें। और अगर आपको कुछ ज़्यादा प्रोटीन आपके शरीर के लिए ज़रूरी है तो आप डॉक्टर से पूछ के सप्लीमेंट भी ले सकते हैं।
इसके अलावा उच्च गुणवत्ता वाला वसा जो होती है, यानी कि फैट जिसे कहते हैं, जिस खाने में ज़्यादा फैट होता है उसको आपको अपने आहार में शामिल करना चाहिए। इसको अपने भोजन में शामिल करने से इसमें ना सिर्फ आपकी रोज़ की वसा की आवश्यकता पूरी होगी, साथ ही आपको वजन बढ़ाने में भी मदद करेगा ये। इसमें आप बादाम, अखरोट, पिस्ता, मूंगफली, सफ़ेद तिल, अलसी के बीज, सूरजमुखी के बीज, खरबूजे के बीज आदि को आप अपने शामिल कर सकते हैं आहार में। इसका आप सलाद भी बना सकते हैं। इसके अलावा फ्रूट चाट भी आप खाइए, ये भी आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अगर आपको चाय अच्छी लगती है तो चाय भी आप तरह-तरह की बना के पी सकते हैं। तेल के लिए आप सरसों, जैतून, सूरजमुखी, कनौला, तिल, नारियल का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे जुड़ी चीज़ों में काफ़ी वसा होती है और आप इसका सेवन अगर करते हैं तो आपके शरीर की जो वसा की रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाएगी। वजन को बढ़ाने के लिए आपको फल और सब्जियों को भी अपने भोजन में शामिल करना पड़ेगा। ये आपको एनर्जी के साथ-साथ आपको कई तरह के विटामिन्स और मिनरल्स भी देती हैं, तो आप इन चीज़ों को अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। जैसे फलों का राजा आम, चीकू, लीची, केला, अंगूर, शरीफा, खजूर। सब्जियों में जो ज़मीन से उगने वाली सब्जियां होती हैं जैसे आलू, अरबी, शकरकंदी, गाजर और आदि आप अपने आहार में शामिल कर सकते हैं। इससे मधुमेह का जो डायबिटीज़ की बीमारी होती है उसका भी खतरा कम रहता है अगर आप इन सब चीज़ों का सेवन करते हैं। और अगर आपको ऑलरेडी मधुमेह है तो आप इसको बहुत ही ज़्यादा बैलेंस करके खाना खाएं, इन सब चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। इसके अलावा आप छोटे-छोटे आहार लेना शुरू कर दीजिए, यानी कि अगर आपको खाने का जो समय है उसको खाए हुए दो से तीन घंटा बीत गया है तो आप बीच में मिड मील भी ले सकते हैं। और अगर आप एक साथ खाना खाते हैं, आपको लगता है कि आप बहुत ज़्यादा खा चुके हैं और ओवर डाइट हो गई है, तो इसके लिए आप पहले थोड़ा-थोड़ा करके चार पांच टुकड़ों में आप खाना खाना शुरू कर दीजिए, तब भी आपकी सेहत को ये खाना ज़्यादा लगेगा और इससे फैट और आपकी जो वसा वाली चीज़ें हैं आपके शरीर में स्टोर होती रहेंगी। इसके अलावा रोज़ की आवश्यकता से अधिक ऊर्जा का सेवन करें। कोशिश करें कि आप रोज़ाना की आवश्यकता से यानी कि 300 से 400 अधिक ऊर्जा का सेवन कर पाएँ, जिससे आपका वजन बढ़ने में मदद मिल सके। अपनी रोज़ की ऊर्जा की मात्रा जानने के लिए आप खाद्य पदार्थों की ऊर्जा को जानने के लिए किसी भी जानकारी के लिए आप कई तरह के ऐप्स हैं मार्केट में, उससे आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। वर्कआउट के बाद आप प्रोटीन ज़रूर लें, इसी से ही बहुत ज़्यादा आपके शरीर को फ़ायदा होगा। एक्सरसाइज के बाद प्रोटीन लेने से वजन और मांसपेशियां बढ़ने में मदद मिलती है। यदि आप शाकाहारी हैं तो फैट पनीर ले सकते हैं, मांसाहारी हैं तो उबले अंडे या फिर बॉइल्ड चिकन भी ले सकते हैं। यदि प्रोटीन सप्लीमेंट लेना चाहते हैं तो उसे भी आप ले सकते हैं। तो इस तरह की जो डाइट है अगर आप अपने रूटीन में शामिल कर लेते हैं तो आपके शरीर में बहुत ज़्यादा फैट अच्छे से आएगा और आपका शरीर एनर्जेटिक भी रहेगा और आपका वजन भी बढ़ जाएगा। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे प्रभासाक्षी के साथ। नमस्कार।